नमस्कार, बहुत सारे छात्र परेशान हैं स्कॉलरशिप को लेके, क्योंकि कहा जा रहा था कि 25 तारीख को जैसे मुख्यमंत्री का शपथ ग्रहण होगा उसके बाद स्कॉलरशिप आने लगेगी, लेकिन बहुत गिने चुने लोगों की स्कॉलरशिप आई है, या ये कह सकते हैं कि अभी स्कॉलरशिप आ भी नहीं रही है। देखिए, इसके पीछे वजह क्या है और ये स्कॉलरशिप कब तक आएगी, समाज कल्याण विभाग ने इस संबंध में क्या सूचना दी है, इसके बारे में बात करते हैं। तो पहले शपथ ग्रहण तो हो चुका है, उसके बाद स्कॉलरशिप आई नहीं। उसका बड़ा कारण ये रहा कि उसके बाद एक दिन शनिवार पड़ गया, दूसरा रविवार, दोनों दिन छुट्टी थी। मंडे ट्यूसडे, आज मंगलवार है, लेकिन इसमें भी देखिए दो तीन दिन से, पिछले दो तीन दिन से बैंक का हड़ताल चल रहा है, इसलिए जितने भी बैंक संबंधित कार्य हैं वो बाधित हैं। एक ये पहला कारण हो गया स्कॉलरशिप ना आने का। दूसरा एक और रीज़न ये भी है कि रीज़न नहीं, जो ये एक तरह से अफवाह कहें या ये कहें कि ये बात बड़े कायदे से चल रही कि अगर 31 मार्च तक स्कॉलरशिप आती है तभी आपकी स्कॉलरशिप आएगी, नहीं तो उसके बाद में नहीं आएगी। तो समाज कल्याण विभाग ने, शायद कोई बाबू क्लर्क थे वहाँ पे, उन्होंने ये बात बहुत क्लियर तरीके से उन्होंने बताई है। उन्होंने ये एकदम स्पष्ट करा है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इकतीस मार्च तक ही स्कॉलरशिप आएगी। बजट एलोकेट होने की बात होती है, बजट एलोकेट आपका इस फाइनेंशियल ईयर में हो जाएगा तो वो स्कॉलरशिप आपकी मार्च अप्रैल मई वो आती रहेगी, उसमें कोई समस्या नहीं है। समस्या इसमें है कि बजट एलोकेट अगर हो जाएगा, जैसे इसमें भी बजट होता है, जनरल का अलग बजट होता है, ओबीसी का अलग है, एससी का अलग है, एसटी का अलग है, तो वो बजट अगर एलोकेट कर दिया जा रहा है इस फाइनेंशियल ईयर में तो उसकी कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा कोई जो है नियम नहीं है कि फर्स्ट अप्रैल के बाद आपकी स्कॉलरशिप नहीं आएगी। अगर बजट एलोकेट हो जा रहा है तो उसके बाद भी स्कॉलरशिप आ सकती है। तो आप इस बात से एकदम निश्चिंत रहें कि इकतीस मार्च के बाद स्कॉलरशिप नहीं आएगी। ये मैं लेकिन आ, शायद कोई क्लर्क थे, मैं उनका नाम भी नहीं बता सकता हूँ आपको, तो उनके द्वारा ये जानकारी दी गई। बहुत ऑफिशियल वे में या कहीं रिटर्न ये इन्फॉर्मेशन प्राप्त नहीं हुई है, लेकिन ये बताया गया है और सही और सटीक ये जानकारी है। तो स्कॉलरशिप को लेके न परेशान हो। अगर आपका जो है स्कॉलरशिप का स्टेटस रिकमेंडेड और वेरीफाई बाय डिस्ट्रिक्ट कमेटी दिखा रहा है तो इसका मतलब है आपकी स्कॉलरशिप आएगी। क्योंकि अभी हर साल होता क्या था कि ये लास्ट में मार्च अप्रैल तक ये एक वो दे देते थे कि हमारे पास फंड नहीं है, फंड ख़त्म हो गया। लेकिन इस बार ये भी नहीं दिया जा सकता है कारण, क्योंकि अभी देख रहे हैं आपकी जो है बहुत सारे विद्यार्थियों की नहीं आई है। प्रथम चरण में या दूसरे चरण में बहुत ही कम गिने चुने विद्यार्थियों की आई थी, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स की आई थी, वो भी सबकी नहीं आई थी, बहुत गिने चुने लोगों की आई थी। अभी क्योंकि इस बार स्कॉलरशिप जो है क्योंकि बहुत कम वितरण हुआ है, तो आप यह बिल्कुल मान के चलिए कि अगर आपके 65 परसेंटेज से अबव हैं, 65 या 65 प्लस परसेंटेज हैं, तो संभावनाएं पूरी हैं कि आपकी स्कॉलरशिप आ जाए। अगर उससे कम है तब भी उम्मीद है, लेकिन ये क्योंकि परसेंटेज वाइज दी जाएगी तो आपका नंबर थोड़ा बाद में आएगा। लेकिन ये अभी आप बिल्कुल अपने मन से निकाल दीजिए कि 31 मार्च के बाद स्कॉलरशिप नहीं आएगी, आना होगा तो 31 तक ही आएगी, ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। बजट एलोकेट 31 के पहले हो जाएगा तो स्कॉलरशिप आपकी उसके बाद भी आती रहेगी, क्योंकि बैंक हड़ताल चल रही है। संडे और शनिवार, सैटरडे संडे दो दिन वैसे निकल गए हड़ताल में, बाकी प्रोसेसिंग रुकी हुई है। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ कि वहाँ से पैसा भेज दिया गया है, बट प्रोसेसिंग रुकी हुई है उसके कारण भी। बाकी स्कॉलरशिप के संबंध में अब जो भी निर्णय आएगा, जो भी जानकारी आएगी, जो भी मीडिया रिपोर्ट्स आएंगी या समाज कल्याण द्वारा जो भी सूचना मिलेगी, मैं आप तक अपडेट कराऊंगा। तब तक आप स्टे ट्यून्ड रहिए the university connection. धन्यवाद, नमस्कार।